अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा दर्स नंबर सोलह है, जिसमें हम अमली किताब का सफ़ा नंबर दस और अठारह करेंगे। चलें बेटा, अपनी अमली किताब निकाल लें। सफ़ा नंबर दस पर हमारा इसम। जमात अव्वल में भी आप पढ़ चुके हैं, अब ये दोबारा से हम करते हैं। किसी शख्स, चीज़ या जगह के नाम को इसम कहते हैं, मसलन पाकिस्तान, अहमद, गाजर वगैरह। अब बेटा, हमारे इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं, इसका कोई ना कोई नाम ज़रूर है, ठीक है। जैसे ये है, ये क्या है, ये चीज़ क्या है, इसका नाम क्या है, पेंसिल, ठीक है। जैसे ये चीज़ क्या है, इसका नाम क्या है, कैंची, नाम है ना इसका कोई। और ये क्या है, जैसे ये होगी चाबी, ठीक है। हर चीज़ का कोई ना कोई नाम होता है जिससे हमें पता चलता है कि ये चीज़ क्या है, जानवर है, इंसान है, फल है, सब्जियां हैं, हर चीज़ के नाम से हमें अंदाज़ा होता है, ठीक है। उस चीज़, शख्स या जगह के नाम को हम इसम कहते हैं। आप अपने कमरे में देख लें, सोफ़ा, बेड, ठीक है, इसी तरह कोई तस्वीर, टीवी, ये स, इनका कोई ना कोई नाम ज़रूर है। इस नाम को क्या कहते हैं, उसका इसम, ठीक है, इस नाम को इसम बोलते हैं। तो इसकी तारीफ़ क्या हुई, किसी भी शख्स, चीज़ या जगह के नाम को इसम कहते हैं। जैसे एक लड़की है, उसका नाम क्या है, आमना, ठीक है। हम इसको किसी नाम से बुला रहे हैं ना, हम इसको एक नाम दिए, इससे पता चला कि ये इंसान है, ठीक है। एक जानवर है, उसका नाम है बिल्ली, ठीक है। बिल्ली का क्या पता है हमें, बिल्ली जानवर को कहते हैं, ठीक है, बिल्ली एक जानवर है ना, तो उस नाम से हमें उसका पता चल गया कि क्या है, इंसान है कि जानवर है। तो किसी भी शख्स, चीज़ या जगह के नाम को हम इसम कहते हैं। अब आपने क्या करना है, आपने इसम की तारीफ़ अपनी उर्दू उर्दू की कॉपी पर भी लिखनी है। मैं आपको बता देती हूँ कैसे लिखनी है। अब आप इसी तरह उर्दू की कॉपी पर लिख लेंगे इसम और इसकी तारीफ़ लिखेंगे और मिसालें आप अपनी मर्ज़ी से देंगे। एक नाम, किसी इंसान का नाम लिख दें, कोई चीज़ लिख दें और किसी शहर का नाम लिख दें, ठीक है बेटा। ये आपने तारीफ़ उर्दू उर्दू की कॉपी पर इस तरह करनी है। आपकी जो उर्दू की कॉपी है जिस पे आप सवालात कर रहे हैं, इमला के अल्फाज कर रहे हैं, वहीं आपने ये तारीफ़ भी लिखनी है। अब आप किताब पर आ जाएं, गौर से पढ़ें और इसम के गिर्द दायरा लगें। अब आपने बताना है मुझे, अहमद कमरे में है, इसमें इसम क्या है, अहमद और कमरे, वेरी गुड। अली आम शौक से खाता है, तो क्या है, अली और आम। शेर जंगल में रहता है, शेर और जंगल। गाय घास खाती है, गाय और घास।
हमज़ा का बस्ता अच्छा है तो इसमें क्या होगा? हमज़ा और बस्ता। गौर से पढ़ें और हर इसम को मुतलका खाने में लिखें, ठीक है। ये आपको दिए गए हैं अल्फाज, अब आपने इसको लिखना है। जैसे मस्जिद क्या है, क्या चीज़ है, ये जगह का नाम है, तो हम इसको क्या लिख देंगे? जगह में। असलम क्या है? शख्स का नाम, तो ये इस खाने में आ जाएगा। पेशावर क्या है? जगह, तो ये इस खाने में आ जाएगा, ठीक है। जैसे बस्ता क्या है? चीज़, तो ये इस खाने में आ जाएगी। इसी तरह आपने इन अल्फाज को इसके मुतलका खानों में लिख लेना है। अब आप निकाल लें सफ़ा नंबर अठारह। जी बेटा, सफ़ा नंबर अठारह पर आपके मुज़क्कर मोनस हैं। वो अल्फाज जो किसी नर के लिए इस्तेमाल होते हैं मुज़क्कर कहलाते हैं, मतलब लड़का, बैल, जूस, और जो किसी मादा के लिए इस्तेमाल होते हैं वो मोनस, ठीक है। यहाँ पर मुज़क्कर मोनस दिए गए हैं, जैसे नाना, नानी, चचा, चची। तो ठीक है, चची को आप दो मरतबा यहाँ भी लिख लेंगे। ये आपने मुज़क्कर मोनस अच्छी तरह याद भी कर लेने हैं। चची। इसी तरह आपके ये बारह अल्फाज हैं। मामू, मुमानी, अब्बू उसकी मोनस अम्मी, हादिम, हादमा, ऊँट, ऊँटनी, हाथी, हथनी। मैं इसमें आपको बता देती हूँ हथनी कैसे लिखना है। ये हे, तो ये साथ बनी थे, ये नून और ये ये हथनी, ठीक है। आपने खूबसूरत लिखाई से इसी तरह लिखना है। सबसे पहले जमात का काम और तारीख लिखेंगे, फिर काम शुरू करेंगे। बादशाह, मलका, शहज़ादा, शहज़ादी, खालू, खाला, फूफा, फूफी। मुझे उम्मीद है बेटा आपको इसम की समझ भी आ गई होगी और आप मुज़क्कर मोनस भी खूबसूरत लिखाई से लिखेंगे। अल्लाह हाफिज़।